गोचर के अंदर क्या देखते हैं जब किसी परसन का जिस वक्त में जनम हुआ उस वक्त प्लानेटरी जो भी सिचेशन बनी हो गई वो सेम आपकी कुण्ली में बन कर आ जाएगी लेकिन वह यह जरूरी नहीं है कि जिस वक्त मेरा जनम हुआ उस वक्त की प्लानेटरी शूप अशूप फल देंगे ऐसा नहीं है डेली का जो ट्रांजिट है यानि कि हर एक प्लानेट हमीशा मुव्मेंट करता ही रहता है हर एक प्लानेट जो है हमीशा कुछ न कुछ अपनी गति के एकॉर्डिंग चलता रहता है क्योंकि हम कुणली में जब भी प्रिंसिपल्स क्या बन रहे हैं उसकी कुणली में क्या क्या ग्रहो के एकॉर्डिंग प्रिंसिपल्स बन रहे हैं अब किसी को अगर टीचर बनना है तो सबसे पहले आप यह उठाकर देखोगी कि क्या कुणली में टीचर बनने के योग है या नहीं एक तो आप यह देखेंगे दूसरा हम देखेंगे ठीक है मेरी कुंड़ी में टीचर बनने के योग तो हैं अब मैं टीचर बनूंगी कब वह आप देखोगे दशा से तो कुंडली में जो हम विम्शोतरी दशा लगाते हैं या और भी जो दशाय लगाते हैं वो हम दशाओ के हिसाब से बताएंगे कि इस वक्त आपके एक्जाम हो जाएंगे इतने दो-तीन सालों में आपको टीचर की भी एक अच्छी जॉब मिलेगी तो आप ये टीचर की जॉ काम देते हैं लेकिन हम क्लियर नहीं हो पाते इसलिए तो इसलिए हम उसको दशा का साहरा लेते हैं अब होता क्या है कि दशा तो आ गई लेकिन क्या वो दशा भी फल दे रही है उसके लिए हमें एक और सहारा लेना पड़ता है वह हमारा ट्रांजिट यानि की गोचर तो द आपकी health tissue आ सकती है इस वक्त आपको कोई भी problem या कोई भी आपके लिए better अपकी marriage हो सकती है तो यह होगा अब यह भी ज़रूरी नहीं है गोचर के अंदर कि दशा तो बहुत अच्छी हो गई लेकिन गोचर भी अच्छा आ जाए यह भी नहीं होता तो हमें किसी भी घटना को देखने के लिए दशा भी अच्छी चाहिए उसका गोचर भी अच्छा चाहिए दशा जितनी मज़ी अच्छी मिल गई गोचर अच्छा नहीं मिला तो आपे फिर से problem आ सकती है अब दूसरी चीज यह है कि हर एक planet यह आप notice कर ले ना जितने भी हमारे 9 planets हैं 9 के 9 planets की एक गंटे में चल पा रहा है कोई सिर्फ एक कदम ही एक घंटे में चलता है और यह जो इनकी स्पीड है यह डेज से लेकर आपकी सालों तक जाती है यानि की दिनों से सालों तक जाती है सबसे टेज जो ग्रह dug चलता है वो है चंधरमा चंधर्मा मन का कारक है आपने कभी कभी देखा होगा कि कभी और और हो जाता है कभी कभी मन बहुत ही खराब हो जाता लेकिन आपको उसका reason नहीं पता चलता यानि कि 27 नक्षत्र का movement कर लेता है आप कभी भी notice कर ले ना आपका पूरा 30 दिन के अंदर आपका mood कभी एक जैसा रहेगा ही नहीं जब भी वो 3, 6, 8, 12 के आसपास गोचर करेगा या शनी के आसपास गोचर करेगा रहू केटू के आसपास चंदर्मा गोचर करेगा आपको किस वहीं दूसरा सबसे slow चलने वाला ग्रह है आपका शनी जो 30 सालों में पूरी आपकी जो पूरी कुंडली में जो जितनी भी आपकी बारा राशी है 27 नक्षत्रों का वो ब्रह्मन करता है कभी बोलते हैं कि साड़े साथी आती है क्योंकि 20 साल वो सिरफ एक राशी में रहता ह अब यह है कि अच्छा ग्रह जो है वो अच्छी दशा तो दे देती है लेकिन गोचर नहीं मिलता तो कहीं प्रॉब्लम रह जाती है इसके लिए भी हम वही चीज़ करते हैं अपनी रेमेडी उठाते हैं अपनी रेमेडी करते हैं और उसका अच्छे गोचर अच्छी दशा साथ साथ. सब बदेख लेकले, ne? सूरे, आपका एक अन्ष हर रोच चलेगा, एक डीग्री हरोच चलेगा कि सूरे जो है एक महिना, एक राशी में रहता है सूरे की जो डेड़ फिक्स है चोधा यह पंदरा के आसपास सूरे जो है राशी परिवतन करता है जिसकों की हम सक्क्रान्टी भी कहते हैं चंदर्मा जो है सवा दो दिन एक राशी में रहता है यानि कि वो 13 आन्श से 15 आन्श एक राशी में रहेगा इसलिए हम चंदर्मा को इतनी importance देते हैं नाम के लिए नक्षत्र के लिए किसी भी देखो जब भी मुहुरत निकलता है ना सिरफ चंदर्मा को ज्यादा अच्छे से उसको देखा जाता है कि चंदर्मा आपका कहा है चंदर्मा से ही मुहुरत निकाला जाता है और गोचर आपने कहां से देखना है गोचर भी आप चंदर्मा से देखना है मंगल 45 दिन एक ही राशी में रहता है बुद्ध जो है वो आपके 26 या 27 दिन एक ही राशी में रहता है इसको लिख लेना सासा गुरु जो है वो 13 महीने एक राशी में रहता है शुक्र 27 से 28 दिन एक राशी में शनी जो है दो साल छे महीने यानि की धाई साल एक राशी में राउं के तु अठारा महीने में अब दूसरी चीज इसमें अगर यह उतार लिया तो ने तो फोटो की चलो जैसे करना है अब दूसरी चीज यह है कि आपने इस गोचर को देखना कैसे है इसके लिए एक चार्ट दिखाती मैं आपको यही चार्ट देखो यह 1980 का जनम है जब भी परसंद का जनम हुआ आज के उसमें चार्ट आने दा चार्ट आने दा अब आया है ठीक है ओके टड़ यह 1980 का जनम है इस परसंद का और आज जितनी भी एज हो गई सुपोस करो आज 40 यह की एज है अब 40 साल की उमर में एक इंसान का क्या कुश्चन हो सकता है या तो उसको अपने बच्चे से लेट कोई सवाल होगा आज की टेट में या हो सकता उसको अपनी हेल्ट से लेटेट भी हो या सबसे बड़ी चीज आज कल करियर है या मुझे मेर मकान भी कब बनेगा यह भी हो सकती है 40 साल की उमर में सवाल तो यह तीन चार सवाल पर हम ट्रांजिट लगा कर सीखते हैं कि ट्रांजिट आपने लगाना कैसी है ट्रांजिट लगाने के लिए आपको हमीशा जब भी आप ऐसे एस्टोलोजर किसी का प्रिक्शन कर रहे हो तो आपको तीन से चार ग्रह हमीशा याद होने चाहिए आपको देखने की जोरत नहीं है कि मुझे कहा देखना है कि क्या है एक्चुली गुरू और सैटन यह दो प्लानेट ऐसी हैं जो बहुत लंबे समय तक ट्रैवल करते हैं कि राशी में इसके लिए ट्रांजिट में य अच्छे गाम के लिए नहीं देखते हैं अब यहां पर शनी और गुरू सुपोस करो कि यह कुंडली जिसकी भी है उसका कोशन है कि मेरा घर कब बनेगा या मैं गाड़ी कब लूंगा तो कौन सा सवाल आ गया चोथे घर का सवाल आ गया ठीक है सबसे पहले तो हम इसकी यहां पर दिखाई दे रहे हैं तो जुपीटर इनका एक्टिव हो रहा है चार जुलाई दो हजार बाइस से देखो कितना अच्छा हो गया एक हमने कोश्चन भी घर का लगाया और इसको घर की दैशा भी मिल रही है ठीक है तो यानि कि कहीं ना कहीं आज की डेट में जातक कि मन में भी घर, गारी से जुड़ा कोई ना कोई जरूर होगा या ओसकता है अपनी दुगान अपनी फैक्टरी क्यूकि 4th आउस आपकी दुगान फैक्टरी भी है जमीन से जुड़ा कोई भी कुश्चन या घर को old करना घर से जुड़ा कोई भी सवाल बिलकुल होगा अब दशा तो मुझे मिल गई चार जुलाई 2022 से मेरे उसके पाद से मुझे घर का समय जो है मेरा एक्टिव हो रहा है अब हम लगाएंगे गोचर गोचर में मैंने आपको सबसे पहले बोला शनी और गुरू शनी आज की डेट में कौन सी राशी में ट्रांजिट कर रहा है यह आपको याद होना चीर टिप्स पर शनी आज की डेट में ट्रांजिट कर रहा है मकर राशी में यानि कि इस हाउस में सैवन्थ हाउस में अब यह देखो आप नंबर एक द्रिष्टी लगाओ शनी की शनी की द्रिष्टी कहां आ रही है फॉर्थ हउस में आ रही है कि अगर इसको दस्वी आशी से गिनेंगे एक दो तीन चार पांच चे साथ आठ नो दस दसवी दिष्टी आ रही है ना एक तो येस मिल गया दूसरा येस चाहिए हमें गुरू का गुरू आज की डेट में ट्रांजिट कर रहा है आपका इस साइन के अंदर एक्टवेरियस में अब गुरू की दिष्टी लगाओ यहां से फोर्थ हाउस में आ रही है बिलकुल आ रही है कौन से दिष्टी आ रही है नाइन दिष्टी आ रही है तो परसन का जो सवाल है वो येस है कि आपको घर से बनी वी आपके जो कोश्चन है व थिकाँ से हम इसको transit में लगाएंगे अब एक June देखो आज की डेट में अगर मंगल बुमी कारक कारक तो मंगल कों आपने्ट में ट्रैवल कर रहा है आज म Marx कि प्सक्राइब या क्ला कर्शेक देख जा रहा है कि कर दिए पोरी अपनी अपसे क्षेक्स पुछ हो हुझ अब आप पोई सवाल है तो आप बताओ पर एक अगला टॉपिक देतम आप यह कैसे पता लगा कि शनी दस्वे घर में आज यह फिक्स है कि शनी धाई साल मकर राशी में है और वह अभी प्रेस्ट आज की डेट में आप गोचर का चार्ट था कि प्लेस्ट है आज की डेट का देखो ना और वह जब से उसने अपना जन्वरी 2020 में उसने आया था यह गोचर मकर में शनी का उसके मसेद साल मकर में ही रहेगा हाम second इस श्वे खौट से अगगी pat Will This Clone up. मैं बतातुम है तो यह चीज़े ध्यान रखना कि सबसे प्लानेट स्पीड में आपका चंद्रमा तेज चलता है और शनि सबसे देरे चलता है और ट्रांजिट के लिए हमें उस हाउस को देखना है जिस हाउससे जुड़ा हमारा सवाल है फिर हमने दशा देखनी है उस हांसे जोड़ी दशा कब मिल रही है फिर हमने ट्रांजिक लगाने है चंद्रमा को हम इसमें थोड़े से जादा इंपॉर्टेंस देंगे क्योंकि कहा जाता है कि लगन शरीर है ग्रह शक्ति कहीं गई है और चंद्रमा को प्राण का गया है अगर शरीर मे प्राण्य रहेंगे तो शरीर की शक्तिका कोई इंपोर्टेंस ने कोई मेहत्री नहीं है इसलिए चंद्रमा को बहुत ही इंपोर्टेंट बहुत ही अच्छा का या का थैसे थिछ गवोगिवी कैस्षण यह तने हुश्या रहें भी तुसमज़ें अधीर दिलें तो देखो आपको मेहनत आपको करनी है जहां रुकोगे वहां मैं आपके help करनी है एक इसको notice करो पहले जब भी हम देखते हैं कि शनी आज मकर राशी में है तो क्या वह मेरे लिए शुब है भली ही मेरे लिए आपका जो नेडल चंद्रमा है यानि कि आपका जो जनम का चंद्रमा है जनम का चंद्रमा और ट्रांजिट का सूरे नेडल, मून, ट्रांजिट, सन अगर एक चंद्रमा से सूरे की काउंटिंग करेंगे तो 3, 6, 10, 11 में आएगा तो बहुत अच्छा रहेगा आपके लिए आपको सूरे से जुड़े अच्छे फल मिलते रहेंगे पूरा एक महीना क्योंकि सूरे आपका एक मीना चलता है ऐसी जनम चंद्रमा से चंद्रमा भी 3, 6, 10, 11 माइंड आपका बहुत खुश रहेगा, हैप्पी, एंज्वाए चंद्रमा से मंगल भी 3, 6, 11 में है तो भी आपके लिए बहुत पॉजिटिव है चंद्रमा से बुद्ध का है, फिर क्योंकि जब भी कोई प्रडिक्शन में आती है तो वो गुरू और शनी ज्यादा देखे जाती है मैरिज के लिए, गाड़ी के लिए, खोई भी आपने जॉब चेंज करनी है, अपने बिजनस स्टार्ट करना है, कब होगा, हेल्थ इशु में रख अप ठीक होगा, तो भी आप सब फ्रांसित से देख पाऊगी कीवर क्या होता है, मैंट्ली टेंशन बनी रहती है, तो आप देखो न, आपका चंदर्मा से शनी कहां पर है, जहां पर चंदर्मा से शनी चार आठ बारा में रहेगा, आपको उस पूरे ढ़ाई सालों में मैंट्ली टेंशन, मैंट्ली टेंशन रहे गी रही, यह हमारा ट् सब्सक्राइब करो कि आज की डिट में सूर्य कहां थे सूर्य मेरे आपको सिखाया तो ना कैसे देखना है इक महिना रहे गाएंगा यानि की 15 जनवरी से पंद्रा फर्वरी 13 फर्वरी के आज सूरे मकर में रहेगा फिर तेरा फर्वरी की से लेकर 14 मार्च 15 मार्च तक सूरे एक्वेरियरियस यानि कि कुम्म में आ गोचर का शूरे आटवे घर में है यानि कि चंदर्मा से सूरे छटे में है तो यह अच्छा है या बुरा यह बताओ सूरे इनके लिए इस वक्त अच्छा रहेगा अगर सूरे से जुड़ा कोई भी इन्होंने स्टैप उठाना है तो सूरे इनके लिए अच्छा रहेगा झाल यह बताओ